हेलो मेंबर्स होग पास सब खेरियस से होगे तो यहां पर हम मार्केट के बारे पर डिसकस करेंगे आपको कुछ मार्केट के अपडेट देएगे और इसके साथ आपको बताएंगे कि यहां पर बीटसी का नेक्स मूफ क्या होने वाले है तिकाज अभी बहुत सरे लोग फोमो में आकर आपको कोई इंटरी नहीं लेनी ठीक है क्यों नहीं लेनी वो आखी जाकर थोड़ा हम एनलाइज करेंगी और उसके पास फर्दर जो भी डिसकरिशन होगी वो आपके साथ शेर करेंगे और उसके बाद आप अपनी रिसर्च करने के बाद चाय शॉर्ट की इंटरी लें या long entry लें वो आपकी मरसी है और further आपके साथ एक तो entry हम share भी करेंगे किसी आर्ट स्क्वीन में तो आप उनको भी follow कर सके हैं अपने research करने के बाद और अपना risk management करने के बाद तो यहाँ पर अगर हम अभी बात करें तो BTC अभी चर रहा है further discuss करते हैं यहाँ पर अगर आप देखे तो मैं मार कर देता हूं first attempt BTC नहीं यहाँ पर की second यहाँ पर again और यहाँ पर भी third तो मतलब आल्मोस तीन attempt यहाँ पर BTC कर चुका है और तीनों attempt में BTC थी यहाँ पर 25,000 जो यहाँ पर $200 है उसको break BTC नहीं कर पाया उसको touch करता है अगें 24,500 के अरौंड आ जाता है तो यहाँ पर जो अभी की situation है तो अगर हम यहाँ पर देखें तो 25,000 और 300,000 के अरौंड यहाँ पर हमें काफी liquidity पड़ी नजर आ रही है जोके बहुत सरे लोगों ने यहाँ पर BTC को short की और उनकी यहाँ पर जो liquidity आ रही है वो 25,300 या 500 के around आ रही है तो इसी वज़न से यहाँ पर BTC इसको break नहीं कर पा रहा लेकिन अगर BTC आप 25,500 को break करता है तो next scenario क्या होने वाला है हमारे लिए क्या आपको जैसे BTC 25,300 को break करें आपको entry कर देनी चाहिए या नहीं कर करनी चाहिए तो अगर आप मेरा opinion लें तो आपको entry नहीं लेनी चाहिए आपको क्या करना है आपको करना है weight और उसके weight के बाद आपको यहाँ पर लेनी है entry अपनी let's suppose यहाँ पर BTC इस zone को break करता है ठीक है break करने के बाद BTC यहाँ पर let's sports चला जाता है 25,800 पर और वहाँ से again हमने ऐसा नहीं करना कि बाद BTC यहाँ से pump हुआ है ठीक है that's for BTC यहाँ से pump हुआ है और हमने इस pump में जाकर former mintory करेट कर लिए कि BTC अभी यहाँ पर इसने break किया तो यह 28 या 30,000 डॉलर्स पर चला जाएगा तो मेरी यहाँ पर entry या profit मिस न हो जाए तो आपने ऐसा नहीं करना आपने wait करना है इस retest का ठीक है अगर यहाँ पर BTC एक successfully retest लेता है इसी sport के उपर जो कि अभी resistance है तो हम यहाँ पर अपनी एक long की positions create कर सकते हैं proper एक stop loss के साथ और हमारे यहाँ पर जो targets होंगे वो 26, 27, 500 के around होंगे first targets फर्थर जो भी होंगे वो हम बाद में update आपको कर देंगे लेकिन अगर BTC आता है और यहाँ पर 25, 300 को break करता है लेकिन अपनी one day candle इसके अबाव close नहीं करता है और again इसको break down कर देता है और price आ जाते है 24 यह उससे भी नीचे तो then क्या होगा अगर आप then यहाँ पर messages कर रहे होंगे आप बहुत सारा आप यहाँ पर fair में होगे कि अब क्या होगा तो आपने ऐसा नहीं करना आप अभी एक proper wait करें market का कि आपको किस जगों पर entry लेनी है हम आपको previous बहुत सरी वीडियो में बता चुके है कि आपको एक further एक plan के साथ चलना होता है हमेशे आपने proper setup बनाना है उस setup को आपने यहाँ पर run करना है तो देखें अगर हम अभी बात करें यहाँ पर one-offs के chart की तो अभी के लिए हम अगर बात करें तो हमारे पास एक अच्छे खासी sport पड़ी है वो है 23 500 के around जो के अभी के लिए हम कहा सकते हैं कि हमारे पास एक अच्छी sport है जहांसे बीटसी अगर जहांसे down भी आता है तो वहांसे हम bounce back मिल सकते हैं और अगर हम यहाँ पर उपर वाला इसको touch किया लेकिन break नहीं कर पा रहा ठीक है यह अभी हमारे लिए बीटसी के लिए यह वाला zone है यह बहुत ही ज्यादा important है जिसमें बीटसी अभी यहाँ पर trade हो रहा है तो अगर हम इसी zone को इसी setup को लेकर चलें और अगर हम यहाँ पर देखें कि बीटसी इसको upside break करता है तो हमारे upside क्या यहाँ पर targets होने चाहिए तो अगर हम इसको देखें तो हमारे targets around $27,000 के हो सकते हैं अगर हमें यहाँ पर success यहाँ पर मिलता है breakout और उसके बार retest तो हमारे यहाँ पर targets 27 के around हो सकते हैं अज़र्वाइस यहाँ पर अगर यह again reject होता है तो अगर बहुत आधा हमारे पास अच्छी sport है जहाँ पर हम अगेन अपनी scalp long credits create कर सकते हैं तो इसी तरह अगर हम यहाँ पर बात करें further आपके साथ तो Ethereum यहाँ पर चर रहा है breakout and retest पर ही आपको entry create करनी है अगर हम यहाँ पर four hours के chart की बात करते हैं तो four hours के chart अगर आप यहाँ पर देखे तो आपको यहाँ पर जो lines वगर नजर आ रही है यह liquidity आपको नजर आ रही है ठीक है यह देखें अभी के लिए हम अगर बात करें तो 25, 300 पर हमें अच्छी खासी liquidity बड़ी हो नजर आ रही है और इसके इलाव अगर आप यहाँ पर देखें तो यह आपको कुछ boxes नजर आ रही है ठीक है इसको थोड़ा आप समझिएगा यहाँ पर देखें तो बिटसी ने आपर pump किया ठीक है यहाँ पर बिटसी ने यहाँ पर 15,000 को टच किया था उसके बाद बिटसी ने आपर pump किया और pump करने के बाद बिटसी ने जैसे 20,000 डॉलर को break किया और यहाँ पर बिटसी ने टच किया था 21,500 स्को ठीक है तो यहाँ पर बिटसी around कोई एक दो हफता यहाँ पर बिटसी इस zone में trade हुआ था ठीक है वन वीग बिटसी मतलब भी zone में trade हु इसी accumulation zone में और उसके बाद again upsets तो यहाँ पर भी मुझे तो सेम अभी यही scene लग रहा है बिटसी का कि बिटसी ने आपर pump किया उसके बाद again accumulation zone और अभी यहाँ पर जो मुझे लग रहा है कि अगर यहाँ से breakout होता है तो बिटसी around यहाँ पर 28,000 डॉलर तक जा सकते हैं लेकि लिकिन इसके साथ सथ अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको न्यूज को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए ठीक है जैसके प्रिविएस दिनों में जब इटसी ने 21,600 को टच किया है 24,600 को टच करने के बाद तो तब अगर हम यहाँ पर बात करें तो तब यहाँ पर यहाँ को लेकर कुछ फर्ट फिलाया जा रहा था उस पर भी हमने एक वीडियो बनाई थी बी यूएस बी को लेकर तो इस तरह के अगर मार्किट में को इन आक्टिव नियूज आती है तो उसको आपको पता है कि मार्किट पर इंपक्ट पड़ता है तो आपको हमेशे यहाँ पर क इंडेक्स एक वेबसाइड है आपको इस पर भी नजर रखनी है कि यहाँ पर जो भी नियू अपडेट होती है फर्स्ट तो हम अपने टेलिक्राम ग्रूप में अपडेट वगरा कर देते हैं तो अगर आपने उसको जोईन नहीं किया तो आप उसको भी जोईन करके रख सक आप यहाँ पर अपने ख्रोम में इसको सेव करने तो आप इस पर जो भी नियूज वगरा होती है आपको यहाँ पर मिलती रहती है और इसके लाव अगर हम यहां पर बात करें तो आप हमारे यहाँ पर कॉप्यर्ट को फालू कर सकते हैं फियर टैक्स एक्शेंज पर पर आपको risk and reward का जो setup होता है वो ऐसे ही follow करना होता है यहाँ पर भी आपको loss भी होसकता है profit भी होगा जो के हमें भी अगर loss होता है तो हमें भी होगा और आपको भी साथ में होगा और वैसे ही अगर हमें profit होता है तो आपको भी profit होगा I hope आप अभी market को समझेंगे कि अभी हाँ पर हम एक top पर हैं एक resistance पर हैं तो इस resistance पर अभी के लिए कोई entry नहीं बन रही ठीक हैं तो इस entry जहां पर नहीं बन रही तो वहाँ पर market को force करना कि हमी आपर कोई entry बना कर दे तो यह कोई अच्छी बात नहीं है तो अभी हम वेट करे करेंगे market का कि market हमें कोई अच्छी entry दे और हम अकेन उस entry को महाँ पर follow करके profit बनाए तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है इसको लाइक कर दीजिएगा चैनल को भी सब्क्राइब करें और हमारे टेलिग्राम ग्रूप को लाजमी जुआन कर दीजिएगा तो मिलते ह अच्छी ड़ियो में